मित्र, जीने का असली मज़ा तो तब है जब दुश्मन भी तुमसे हाथ मिलाने को बेताब रहे। समझ गए होंगे गाइस, जो आपको नाकामयाब देखना चाहते हैं ना, वही आपसे एक दिन कहें कि मुझे तो पता था कि आप एक दिन बड़ा करने वाले हो। मेरे प्यारे भाई, ये बात आप अपने दिमाग में रख लीजिए। जिस दिन गाइज आप ये समझ जाओगे कि मुझे हर हाल में सिलेक्शन लेना है, एक सीट पक्की करनी है, तो निश्चित रूप से मैं आपको बता रहा हूँ आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। ये बात आप अपने दिमाग में रख लीजिए या फिर आप गाइस अपने हृदय में ये बात रख लीजिए और ये बात आप समझ कर चलिए, सोच कर चलिए कि मुझे हर हाल में सिलेक्शन लेना है और गाइस उनको हमें सफल होकर दिखाना है जो मुझे असफल होना देखना चाहते हैं। कहने का मतलब है कि जो आपके दुश्मन हैं, निश्चित रूप से गाइस दुश्मन जो होते हैं वो घर के बगल यानी कि पड़ोसी ही होते हैं। गाइस अगर आपको हमारी बात थोड़ी बुरी लगे वो बात अलग है, लेकिन अगर कहा जाए तो गाइस वो सबसे जो घर के बगल में होते हैं वही दुश्मन होते हैं और वही आपको नाकामयाब देखना चाहते हैं। आपको इतनी मेहनत करना है कि वही आपसे एक दिन कहें कि मुझे पता था कि आप एक दिन बड़ा करने वाले हो, मुझे पता था कि आप वर्दीधारी होने वाले हो। ये बात आप दिमाग में रख लीजिएगा मेरे प्यारे भाई। और मुझे लगता है कि जो मैं कह रहा हूँ कि घर के बगल के पड़ोसी, ये बात सही है हमारे हिसाब से गाइस, क्योंकि हमारे घर के बगल में ऐसे ही थे। ठीक है, तो वो बात छोड़िए गाइस, अब उसकी बात नहीं करते हैं। अब आइए बढ़ते हैं हम क्लास की तरफ। ठीक है, आपको गाइस अपने मन में, अपने दिमाग में ये टारगेट लेकर चलना है कि मुझे इस बार हर हाल में सिलेक्शन लेना है। तो मेरे प्यारे भाई, क्वेश्चन आपके सामने है कि किसके शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था। देखो मैं आपको बता दूं कि जितने भी क्वेश्चंस आपके मैं लेकर आ रहा हूँ गाइस, ये आपको क्वेश्चन टफ लगे, इजी लगे, मॉडरेट लेवल लगे, मुझे इससे फ़र्क नहीं है। ये गाइस आपका यूपीपी के कांस्टेबल के प्रैक्टिस सेट में था, वहीं से गाइस मैंने ये ले लिया है। ठीक है, देखो कहा क्या गया है कि किसके शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था। मेरे प्यारे भाई, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि 1917 का सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था। अब ये कहा गया कि 1917 में इसमें कौन सा जो सत्याग्रह है ये महात्मा गांधी जी का पहला सत्याग्रह था, ये आपसे कहा गया है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो सत्याग्रह था गाइस, ये भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का गाइस ये आंदोलन का सबसे बड़ा विद्रोह था। ठीक है, अब समझने की कोशिश कीजिए मेरी प्यारी भाई। मैं आपको बता दूं कि हमारा गला अभी भी थोड़ी बहुत खराश है गाइस, अभी थोड़ा बहुत बैठा हुआ है, फिर भी गाइस कुछ माइनस हो ही रहा, कुछ ना कुछ तो आवाज़ क्लियर जा ही रही होगी।
ठीक है, क्योंकि गाइस मैंने कल विक्स की गोली वोली खाई है और मेडिसिन ली है, जिसकी वजह से कुछ मुझे राहत मिली है। तो क्वेश्चन क्या गया कि 1917 का, अब मेरे प्यारे भाई सबसे पहले महात्मा गांधी जी द्वारा चंपारण सत्याग्रह आंदोलन शुरू किया गया था। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, 1917 का चंपारण सत्याग्रह महात्मा गांधी जी का पहला सत्याग्रह था और यही चंपारण सत्याग्रह जो है ये भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का एक बड़ा विद्रोह भी था। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन प्यारे मित्र ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि साइमन कमीशन का विरोध करते हुए पुलिस हमले के कारण किस राष्ट्रवादी नेता की मृत्यु हो गई। अब समझने की कोशिश करना मेरे प्यारे भाई, जब साइमन कमीशन वापस जाओ का विरोध हो रहा था उस समय गाइज किस राष्ट्रवादी नेता की मृत्यु हो गई थी पुलिस के पुलिस के लाठीचार्ज से, ठीक है। अब आपको यहाँ पर यह बताना है, समझने की कोशिश करना मेरे प्यारे भाई, इंपॉर्टेंट है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन सी लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी पुलिस के लाठीचार्ज से, राष्ट्रवादी नेता लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर होगा। अगला आपके सामने क्वेश्चन नंबर है, इसका आंसर आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन, अब आपको पता है गाइस कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था, 1905 में। मेरे प्यारे भाई बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? कहने का मतलब है कि जो बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था इसके विरोध में जो आंदोलन हुआ उसका नेतृत्व किन के द्वारा किया गया, ये आपसे पूछा गया है। समझने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट बहुत है, टफ लगी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। सुरेंद्र नाथ बनर्जी, जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन ए सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। अब मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपको देखना है, ये लीजिए, और नीचे कूट भाषा भी आपको दिख रही होगी, बताइए मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप मिलान कीजिए। हिंदू जो है गाइस ये सनातन एवं आर्य समाज में आ जाएगा, मुसलमान में हो जाएगा शिया और सुन्नी, सिख में हो जाएगा गाइस आपका निरंकारी और नामधारी, ईसाई में हो जाएगा आपका कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई, ए पर फोर होना चाहिए और बी पर थ्री, ए पर फोर और बी पर थ्री, बिल्कुल जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला आपके सामने कि भारत का मानक समय मेरिडियन जो है ये कौन सा है, समझने की कोशिश करना मित्र, इंपॉर्टेंट है। भारत का मानक समय मेरिडियन कौन सा है, सही आंसर हो जाएगा गाइस साढ़े बयासी डिग्री। कहने का मतलब बयासी डिग्री थर्टी मिनट ईस्ट देशांतर। करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई आपका ऑप्शन नंबर ए। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके सामने मेरे प्यारे भाई कि भारत का हिमाद्री स्टेशन स्थित है। यह आपसे पूछा गया है कि भारत का हिमाद्री स्टेशन जो है ये कहाँ स्थित है। समझने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट है। तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन ए आर्कटिक में, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हिमाद्री स्टेशन कहाँ है? आर्कटिक में है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है मेरे प्यारे भाई, निम्नलिखित में से कौन सा पीत क्रांति से संबंधित है? अब समझने की कोशिश करना मेरे प्यारे मित्र, कहा क्या गया? पीत क्रांति। और पीत का मतलब होता है मेरे प्यारे भाई पीला, या फिर आप कहो पीली। तो इसमें पीली क्रांति से संबंधित क्या हो जाएगा? देखो यहाँ पर गाइस ये हो जाएगा आपका नीली क्रांति, ये हो जाएगा आपका श्वेत क्रांति, ठीक है। तिलहन उत्पादन जो है मेरे प्यारे भाई, तिलहन उत्पादन जो है इसे हम कहते हैं पीली क्रांति से संबंधित, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर डी, तिलहन उत्पादन। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं तिलहन उत्पादन, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। तिलहन उत्पादन से पीली क्रांति या फिर पीत क्रांति संबंधित है। अगला है कि निम्न में से कौन सी नदी विषुवत रेखा यानी इक्वेटर को दो बार पार करती है? समझने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट है। कहने का मतलब है कि कौन सी ऐसी नदी है जो विषुवत रेखा को दो बार पार करती है, या कहा जाएगा इस ये दो बार काटती है, वही आपसे कहा गया, ठीक है। घुमाया फिराया गया बस, अरे घूमना नहीं है आपको। बिल्कुल मेरे प्यारे भाई, कांगो, कांगो नदी जो है मेरे प्यारे मित्र, जो कांगो नदी है या जो है यह विषुवत रेखा को दो बार काटती है या फिर दो बार पार करती है। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? Option number C. अगला है कि किस सामाजिक सुधारक को और राजनेता को प्यार से बाबा साहेब कहा जाता है? बस दिमाग लगाओ, आंसर लाओ, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। कहने का मतलब है सामाजिक सुधारक और राजनेता, इसमें कौन है जिन्हें हम प्यार से बाबा साहेब कहते हैं? बताओ इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। बिल्कुल मेरे प्यारे भाई बाबा साहेब we are Ambedkar, Bhimrao Ambedkar ji को हम बाबा साहेब के नाम से जानते हैं। करेक्ट आंसर होगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर सी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि भारतीय राज्यों में मुद्रा विल होने के लिए एक विल को कौन प्रमाणित करता है? भारतीय राज्यों में मुद्रा विल होने के लिए एक विल को कौन प्रमाणित करता है? क्वेश्चन आपको भले ही टफ लगे लेकिन इंपॉर्टेंट है, समझने की कोशिश करना इंपॉर्टेंट है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेना। भारतीय राज्यों में मुद्रा बिल होने के लिए बिल को कौन प्रमाणित करता है? सही आंसर होगा एक राज्य विधानसभा का अध्यक्ष। सही आंसर होगा राज्य विधानसभा का अध्यक्ष, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला है मेरे प्यारे भाई, किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए प्रधानमंत्री की कौन सी बीमा योजना शुरू की गई थी?
तो जो भी हमारे प्यारे भाई बहन बता रहे हैं कि किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए प्रधानमंत्री की फसल बीमा योजना शुरू की गई, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अवमूल्यन का अर्थ क्या है बताइए, अवमूल्यन का अर्थ क्या है? ये सारे आपके गाइस राज्य व्यवस्था से संबंधित आ रहे हैं। देखो अवमूल्यन का अर्थ होता है मेरे प्यारे भाई, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका, अन्य मुद्रा, अन्य देशों की मुद्रा की तुलना में घरेलू मुद्रा का मूल्य कम करना। अन्य देशों की मुद्रा की तुलना में घरेलू मुद्रा का मूल्य कम करना ही अवमूल्यन कहलाता है। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर सी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन सी बता रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। मुद्रा का क्या तात्पर्य है समझने की कोशिश करो। मुद्रा का, मुद्रा का मतलब गाइस जो आप कहते हो पैसा, देखो कर्मचारी को मिलने वाला वेतन, अरे भैया वेतन मिल रहा हो तो इसमें पैसा तो मिलेगा, ये बात तो सभी जानते हैं, लेकिन ये यहाँ पर सही नहीं होगा, ये भी आप जानते हो, गलत। लाभांश का मतलब ही नहीं किसी राज्य की प्रतिवर्ष की कुल आय, ये भी गलत। मुद्रा का मतलब होता है किसी भी मूल्य का मापन करना, किसी भी मूल्य का मापन करना ही मुद्रा कहलाता है। करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे प्यारे भाई, ऑप्शन ए मूल्य का मापक। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए। अगला है, नीचे दिए गए राज्यों में महिला साक्षरता दर कहाँ सबसे कम है? मेरे प्यारे भाई इसका आंसर आप सभी फटाफट दीजिए। नीचे दिए गए राज्यों में महिला साक्षरता दर कहाँ सबसे कम है? सबसे ज़्यादा है केरल में, सबसे और कम कहाँ है? अगर आपसे ये कहा जाता है तो याद रखना मेरे प्यारे भाई कहाँ सबसे कम है, बिहार में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन बी। अगला है, निम्न में से किसमें सबसे अधिक ऊर्जा होती है? किस प्रकाश में सबसे अधिक ऊर्जा होगी? मेरे प्यारे भाई अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत करता हूं और अगर आपको लगता है कि इस बार आप सभी का सिलेक्शन हो जाएगा, एक सीट आपकी पक्की हो जाएगी, तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल की गहराइयों से लाइक कर देंगे। बार बार कहने की ज़रूरत ना पड़े, वैसे ही मेरा गला बैठा हुआ है, मैं किसी तरीके से आपकी क्लास ही ले रहा हूँ। तो अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल की गहराइयों से लाइक कर देंगे। आज आपका टेस्ट भी हुआ है, जो बच्चे इसमें टॉप करेंगे उनके टॉपर लिस्ट वीडियो भी कल आपको मिल जाएगी। आप देख लेना कि इसमें टॉप कौन किए हैं, टॉप फाइव टॉप टेन के रेंज में कौन आए हैं। उम्मीद है गाइज आप भी इसमें होंगे, बस आप जी जान लगाकर तैयारी करते रहना, ठीक है। किसमें सबसे अधिक ऊर्जा होती है? नीले प्रकाश में, ऑप्शन बी। नीला प्रकाश जो होता है मेरे प्यारे भाई, इसमें सबसे अधिक ऊर्जा होती है, याद रखना। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है, नदी का बहता हुआ जल किस प्रकार का ऊर्जा संवहन करेगा? अब देखो कहा क्या गया, नदी का बहता हुआ जल, मतलब जो जल है वो बह रहा है, मतलब कार्य कर रहा है ना, उसमें गति हो रही है। और अगर आपसे ये कहा जाता है मेरे प्यारे भाई तालाब में स्थिर जल, अगर ये कहा जाता है तालाब में स्थिर जल, तो तालाब में स्थिर जल में तो हो जाएगी स्थितिज, लेकिन अगर नदी का बहता हुआ जल है या फिर तालाब का ही बहता हुआ गाइस जल है तो उसमें होगी गतिज, यानी उसमें गति हो रही है, तो गतिज ऊर्जा यहाँ पर होगा आपका सही answer, kinetic energy, option D आपका बिल्कुल सही होगा। अग्नि दुर्घटना में क्या अधिक तपिश पैदा करता है? अब कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई, अग्नि दुर्घटना यानी कि जब आग लग जाती है तो इसमें तपिश का मतलब है कि इसमें ज़्यादातर गर्मी होगी। अब मेरे प्यारे भाई इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी पॉलीमर। पॉलीमर में सबसे अधिक तपिश या फिर गर्मी पैदा होगी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन बी बता रहे हैं पॉलीमर, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दूध को दही के रूप में खट्टा करना किसका एक उदाहरण है? मेरे प्यारे भाई दूध को दही के रूप में खट्टा करना किसका एक उदाहरण है? यानी दूध से जब आप दही बनता बनाते हो तो गाइस इसमें जो खट्टा होता है आपका दही, इसमें किसका एक कारण है या फिर किसका एक उदाहरण है? सही होगा किण्वन, किण्वन विधि, ठीक है, किण्वन विधि के कारण ही गाइस दूध से दही बनती है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर सी किण्वन विधि, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है? इसमें कौन सा फीमेल हार्मोन है, ये आपसे कहा गया है मेरे प्यारे भाई, इंपॉर्टेंट है, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। निम्न में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है या फिर फीमेल हार्मोन है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका option number A oestrogen hormone. मेरे प्यारे भाई यहाँ पर देख लो, एस्ट्रोजन हार्मोन जो है ये एक स्त्रीलिंग हार्मोन होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन ए बता रहे हैं एस्ट्रोजन, बिल्कुल करेक्ट होगा, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। इनपुट डिवाइसेस के उदाहरण कौन से हैं? इनपुट डिवाइसेस के उदाहरण कौन से हैं? ये आपका कंप्यूटर से लिया गया है, हालांकि गाइस कंप्यूटर से क्वेश्चन आ जाएगा तो आ जाएगा क्योंकि सिलेबस में नहीं है। सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई माउस, जॉयस्टिक, ट्रैक बॉल, ये तीनों जो दिए गए हैं ये सारे इनपुट डिवाइसेस के ही एग्जाम्पल हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका इनमें से सभी। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट आंसर आया है, बिल्कुल करेक्ट आंसर आया है। तो मित्र हमने यहाँ पर जीके के क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अब हम बढ़ते हैं साइंस क्वेश्चंस की तरफ यानी फिजिक्स क्वेश्चंस की तरफ। लेकिन उससे पहले आप सबसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो भी हमारे प्यारे भाई बहन, जो भी हमारे प्यारे मित्र चैनल पर पहली बार आए हैं, कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल की गहराइयों से लाइक ज़रूर कर देंगे, ठीक है। और गाइस इस क्लास को आप अपने मित्रों तक शेयर भी कर दिया करें। अगर मैं नहीं कहता हूँ शेयर करने के लिए तो आपका भी फर्ज बनता है कि आप शेयर करने के लिए कह दिया करें।
क्वेश्चन देखो, इसका गाइस थोड़ा रेशियो मैंने गड़बड़ कर दिया है तो छोटा कर देते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है साइंस में पहला, पराश्रव्य तरंगे वही ध्वनि तरंगे हैं जिनकी आवृत्ति, कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई पराश्रव्य तरंगे कौन सी तरंगे होती हैं या फिर पराश्रव्य तरंगे की जो फ्रीक्वेंसी होती है, आवृत्ति होती है, ये कितनी होती है। अब आप ये जानते हैं गाइस कि 20 किलो हर्ट्ज से अधिक, 20 किलो हर्ट्ज से अधिक और 20,000 हर्ट्ज के बीच जो ध्वनि तरंगे होती हैं उसकी आवृत्ति जो होती है गाइस, अगर इतनी आ रही है तो पराश्रव्य तरंगे हो जाएंगी। सही आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। कलर चेंज कर ले तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन सी। अगला, पराश्रव्य तरंगे मनुष्यों द्वारा कैसी होती है? पराश्रव्य तरंगे मनुष्यों द्वारा क्या सुनी जा सकती हैं, नहीं सुनी जा सकती, कभी नहीं सुनी जा सकती हैं, कभी-कभी सुनी जा सकती हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। मेरे प्यारे भाई, पराश्रव्य तरंगे जो होती हैं, यहाँ पर समझो, पराश्रव्य तरंगे जो होती हैं ये मेरे प्यारे भाई मनुष्यों के द्वारा नहीं सुनी जा सकती। ये सुनी जा सकती हैं जैसे हो गया गाय चमगादड़, इसके अलावा जैसे हो गए कुत्ते, इसके अलावा हो गई बिल्ली, ये इस गाय सुन सकती है पराश्रव्य तरंगे, ठीक है, लेकिन मनुष्य इसे नहीं सुन सकता है। करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अगला आपके सामने है, पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया था? सीटी बजाकर, ठीक है, पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले सीटी बजाकर उत्पन्न किसने किया? सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर बी, गाल्टन ने। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं ऑप्शन नंबर बी गाल्टन ने, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? इसका आंसर आप बताइए, करेक्ट आंसर क्या होगा? फटाफट आंसर दीजिए मेरे प्यारे भाई, गलती नहीं करने का। तो बिल्कुल देखो, विद्युत आवेश या फिर आप कहो इलेक्ट्रिक चार्ज, एक ही बात है। विद्युत आवेश का जो एसआई मात्रक होता है मेरे प्यारे मित्र, वह क्या होता है यहाँ पर? कूलाम, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी कूलाम। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं कूलाम, बिल्कुल सही होगा। अगला आपके सामने है, विस्थापन की एसआई इकाई क्या है? मेरे प्यारे भाई विस्थापन की एसआई इकाई, विस्थापन को कहते हैं इंग्लिश में डिस्प्लेसमेंट। क्या कहते हैं? डिस्प्लेसमेंट। और मेरे प्यारे भाई डिस्प्लेसमेंट की एसआई इकाई, इकाई को ही कहा जाता है मात्रक, यानी कि डिस्प्लेसमेंट या फिर विस्थापन का एसआई मात्रक क्या होता है यह कहा गया आपसे। सही हो जाएगा मेरे प्यारे भाई मीटर, ठीक है। जो लंबाई का मात्रक होता है वही विस्थापन का भी मात्रक होता है। करेक्ट क्या होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अगला आपके सामने है, प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है?
इसका आंसर आप सभी बताएंगे, प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? कूलाम तो होगा नहीं, अभी आपने देखा कूलाम होता है विद्युत आवेश का। ओम यहाँ पर हो जाएगा, करेक्ट क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी ओम। जूल जो है होता है मेरे प्यारे भाई, यह होता है ऊर्जा का, ऊष्मा का और एक कार्य का। ऊर्जा, ऊष्मा और कार्य, इन तीनों का ऐसा ही मात्रक जूल ही होता है। न्यूटन, न्यूटन जो होता है मेरे प्यारे भाई, ये हो जाएगा आपका भार और बल का, ठीक है, भार और बल का एसआई मात्रक न्यूटन हो जाएगा। तो यहाँ पर कहा क्या गया, प्रतिरोध का ओम, ओम का प्रतीक क्या होता है, कुछ इस प्रकार से बनता है, ठीक है, कुछ इस प्रकार से बनेगा ओम, ठीक है मेरे प्यारे भाई, इस प्रकार से। अगला आपके सामने है, इसका आंसर आपको बताना है, शक्ति की एसआई इकाई को क्या कहा जाता है? शक्ति की एसआई इकाई को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट बहुत है, फटाफट आंसर दीजिए, गलती नहीं करने का। देखो शक्ति की एसआई इकाई को क्या कहा जाएगा, ये आपसे कहा गया है। अब मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आप देख लो, सही आंसर हो जाएगा आपका option number A, watt. Watt जो होता है ये शक्ति का एसआई मात्रक होता है। अगर आपसे कहा जाता है कि एक अश्व शक्ति बराबर कितना होता है या फिर एक हॉर्स पावर बराबर कितना होता है, तब आप कहोगे मेरे प्यारे भाई 746 वाट, ठीक है। एक अश्व शक्ति या फिर एक हॉर्स पावर बराबर 746 वाट। जूल मैंने आपको बताया ही, कार्य ऊर्जा ऊष्मा। न्यूटन हो जाएगा आपका बल एवं भार। पास्कल हो जाएगा यहाँ पर दाब, ठीक है। तो यहाँ पर पास्कल वाला याद रखना, दाब का मात्रक होता है पास्कल। निम्न में से किस समूह में सभी राशियां सदिश हैं? ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं और इसमें तीन तीन राशियां दी गई हैं। इसमें गाइस किस समूह में या फिर किस ऑप्शन में सभी राशियां फिजिकल क्वांटिटीज हैं? कहने का मतलब है कि सभी राशियां सदिश राशियां किस में हो जाएंगी? कार्य, ऊर्जा, बल। देखो कार्य इसमें पहला ही आपका अदिश है, होगा नहीं। चाल, त्वरण, वेग, चाल हो जाएगा यहाँ पर, वेग और त्वरण और बल, बिल्कुल वेग त्वरण बल, ये जो होता है मेरे प्यारे भाई, वेग भी है, त्वरण भी है और बल भी है, ये तीनों होते हैं आपके सदिश, ठीक है। करेक्ट क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी। जो भी प्यारे भाई बहन ऑप्शन सी बता रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। दो सदिशों के गुणनफल से प्राप्त राशि, दो सदिश, अगर दो सदिश का गुणनफल किया जाएगा तो उसे सदिश और अदिश दोनों मिलेगा, सही होगा ए और बी दोनों, ए एंड बी दोनों। अगला है कि अदिश राशि के उदाहरण है। मेरे प्यारे भाई यहाँ पर आपको ये बताना है कि इसमें आपको ऑप्शन नीचे दिए गए हैं और ये कहा गया कि इसमें अदिश राशियाँ किस में हैं। मैंने आपको ट्रिक बताई थी, याद होगा तो आप बता देंगे। उस आर्द्रता को चाबी दो, ये आपका अदिश राशि का ट्रिक है। देखो बल, विषुवत बल, ये आपका सदिश राशि का ट्रिक है। विषुवत बल, अरे बल आ गया तो ये तो आपका सदिश हो गया मेरे प्यारे भाई। त्वरण, ये भी आपका सदिश हो गया।
उस आर्द्रता, ता मैंने कहा ना, उस आर्द्रता, ता मतलब तापमान, और मेरे प्यारे भाई यही आपका तापमान ही अदिश राशि है। कहने का मतलब है मेरे प्यारे भाई यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा यहाँ पर तापमान, ठीक है। तापमान जो होता है ये एक अदिश राशि है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अगला आपके सामने है क्वेश्चन, क्या कहा गया है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है। अब समझने की कोशिश करो मेरे प्यारे भाई, इंपॉर्टेंट है। कहा क्या गया है कि गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को सम्मिलित रूप से कहा जाता है। मेरे प्यारे भाई गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी और स्थितिज ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी, इन दोनों को अगर हम ऐड कर देंगे तो ये हमारा हो जाता है गाइस यांत्रिक यानी मैकेनिकल एनर्जी। तो मेरे प्यारे भाई यहाँ पर सही हो जाएगा यांत्रिक ऊर्जा बराबर होता है गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का गुणन, ओ, मतलब जोड़ यानी कि योगफल। तो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को अगर हम ऐड कर देंगे तो हमारी यांत्रिक ऊर्जा निकल आएगी। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा। एक हल्के तथा एक भारी पिंड का संवेग समान है, इसकी गतिज ऊर्जा अधिक होगी। कहने का मतलब है कोई एक हल्का पिंड है और कोई एक भारी पिंड है और उसका संवेग जो है वह कैसा है, समान है, तो इसमें गतिज ऊर्जा किसकी होगी? जाहिर है मेरे प्यारे भाई कि इसमें गतिज ऊर्जा किसकी अधिक हो जाएगी, हल्के पिंड की। काइनेटिक एनर्जी किसकी ज़्यादा होगी भैया, हल्के पिंड की तो होगी। ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है कि कार्य करने में मानव शरीर द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा होती है। कार्य करने में मानव शरीर द्वारा प्रयुक्त ऊर्जा कौन सी होगी? स्थितिज, वैद्युत या फिर रासायनिक या फिर नाभिकीय। वैद्युत तो होगी नहीं, हमारे अंदर करंट थोड़ी है, नहीं है ना। हाँ थोड़ा बहुत है, वो करंट दूसरा करंट है। रासायनिक होगी नहीं, केमिकल की बात ही नहीं, नाभिकीय तो होगी नहीं, प्रोटॉन न्यूट्रॉन की मात्र यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। सही होगा मेरे प्यारे भाई स्थितिज ऊर्जा। कार्य करने में मानव शरीर में प्रयुक्त ऊर्जा होती है आपकी स्थितिज ऊर्जा। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन यहाँ पर ऑप्शन ए बता रहे हैं स्थितिज ऊर्जा बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला है संवेग बराबर, मेरे प्यारे भाई समझने की कोशिश करना, संवेग अगर आप इस संवेग का संधि विच्छेद करोगे, हिंदी आप सभी पढ़ते होंगे, सात बजे आपकी क्लास होती है हिंदी की, अगर आप संधि विच्छेद करोगे इस संवेग का तो क्या निकलेगा? हालांकि मैं हिंदी ज़्यादा नहीं जानता हूँ, फिर भी देखो संवेग में गाइस आपका निकलेगा सम और वेग, और इस सम का मतलब होता है मेरे प्यारे भाई संगति, और संगति का मतलब होता है द्रव्यमान, और वेग तो वेग होगा। तो द्रव्यमान और वेग, द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को ही हम कहते हैं संवेग, ठीक है। करेक्ट क्या होगा आपका ऑप्शन ए, द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को ही कहा जाता है संवेग। करेक्ट क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए।
अगला आपके सामने, किसी गतिशील पिंड का वेग आधा करने से उसकी गतिज ऊर्जा हो जाती है। अब समझो, कहा क्या गया, कोई एक गतिशील पिंड है, उसका वेग आधा कर दिया जाएगा, गतिज ऊर्जा कहा गया। गतिज ऊर्जा के बराबर होता है एक बटे दो एम बी स्क्वायर। अगर उसका वेग यानी बी यानी वेलोसिटी आधा कर दिया जाए, यानी एक बटे दो एम बी का मतलब हो जाएगा एक बटे दो का स्क्वायर, और एक बटे दो का स्क्वायर यानी कि क्या हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, एक बटे चार, और यहाँ पर एक बटे चार आ गया ना, तो बिल्कुल मेरे प्यारे भाई एक चौथाई हो जाएगी। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, चौथाई। जो भी हमारे प्यारे भाई बहन ऑप्शन डी बता रहे हैं चौथाई, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला आपके सामने है कि ज्यामिति का जनक या फिर फादर ऑफ ज्योमेट्री किसे कहते हैं। हालांकि मैं बहुत तेज़ नहीं बोल रहा हूँ गाइस, अभी भी गला थोड़ा बैठा हुआ है और हो सकता है कि कल तक सही हो जाए। विक्स की गोली वोली ले ली है, मेडिसिन भी ले ली है, और बीच बीच में गाइस अब ज़्यादा चाय भी पी रहे हैं, तो हो सकता है सही हो जाए, ठीक है, कल तक। देखो, ज्यामिति का जनक या फिर फादर ऑफ ज्योमेट्री किसे कहते हैं, सही आंसर होगा मेरे प्यारे भाई ऑप्शन नंबर बी। जो भी प्यारे भाई बहन यहाँ पर बता रहे हैं यूक्लिड, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गाइस तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, फिर भी मैं आपकी क्लास ले रहा था। भले ही मैंने आपकी क्लास पंद्रह मिनट ही क्यों ना ली हो, लेकिन फिर भी मैंने आपकी क्लास ली है, क्योंकि मुझे पता है हमारी तबीयत सही रहे ना रहे, मुझे इससे मतलब नहीं है। बस मेरा एक ही टारगेट है, जो हमारे प्यारे भाई बहन हमारे साथ जुड़े हैं उनका टारगेट पूरा हो जाए, उनके सपने पूरे हो जाएं, उनके माता-पिता के सपने पूरे हो जाएं, उनका सिलेक्शन हो जाए, मात्र उनका सपना पूरा हो जाए, वर्दी पाने का सपना पूरा हो जाए। और मुझे उम्मीद ही नहीं है बल्कि यह पूरा विश्वास है, अगर आप पूरी जी जान पूरी शिद्दत के साथ लगे रहेंगे तो निश्चित रूप से आप सबको वर्दी मिलेगी। समझ लेना मेरे प्यारे भाई, बस आप सब पूरी जी जान पूरी शिद्दत के साथ लगे रहिएगा, ठीक है। तो मेरे प्यारे भाई आज की हमारी क्लास जो है यहीं पर समाप्त हो जाएगी। जो आपकी बुराई करते हैं करने दो, क्योंकि ऐसी छोटी हरकत छोटी सोच के लोग ही करते हैं। यानी कि अगर आपकी कोई बुराई कर रहा है मेरे प्यारे भाई, तो आप उसे तुरंत जवाब न दो। उसे जवाब देने के लिए आपको उसके लायक बनना होगा, यानी कामयाब बनना होगा। और वही आपके सामने शर्मिंदा हो करके आपकी जो बुराई कर रहा था वही आपसे कहे मुझे नहीं पता था भाई, सॉरी, ये समझ लो मेरे प्यारे भाई, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं पर समाप्त करेंगे। I hope आपको हमारी ये मेहनत अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी है तो एक बार सभी प्यारे भाई बहन क्लास को दिल से लाइक कर देंगे। और आज आपने टेस्ट भी दिया, बहुत अच्छा आप सभी का परफॉर्मेंस रहा और आपका टेस्ट का टॉपर लिस्ट वीडियो कल आपको मिल जाएगी, ठीक है। दोपहर तक आपको वीडियो भी मिल जाएगी। तो मेरे प्यारे भाई आज की हमारी मेहनत कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरे प्यारे भाई। सब्सक्राइब करने से आपको ही बेनिफिट मिलेगा। जैसे ही कोई क्लासेस स्टार्ट होंगी सारी क्लासेस की पीडीएफ और इस सारी क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो आज की हमारी महत्वपूर्ण क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी नई क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।
नमस्कार, अब जीके विषय का डर हुआ पूरी तरह खत्म। जी हाँ, आप सभी के लिए 5000 प्लस क्वेश्चंस की ई बुक लॉन्च की जा चुकी है। इस ई बुक में आपको history, geography, economic, constitution, science के अंतर्गत फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और स्टैटिक जीके के 5000 प्लस क्वेश्चंस के साथ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिलेंगे। यह ई बुक आपको इमेज एंड कलरफुल मिलेगी ताकि आपको पढ़ने में मजा आए। इस ई बुक को आप मात्र थर्टी नाइन रुपये में परचेज़ कर सकते हैं, जिस पे सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। अगर आप अभी परचेज़ करेंगे तो आप मात्र उनतालीस रुपये में खरीद सकते हैं। इसको खरीदने के लिए U P I I D Pooja B C I T zero five at the rate O K S B I पर आपको मात्र उनतालीस रुपये पे करना है, या फिर अन्य डिटेल्स आप WhatsApp number eight nine four eight double six seven six five two पे आप प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ से भी आप परचेज कर सकते हैं। यह ई बुक आपको सभी एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी और आपको सिलेक्शन दिलाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद।